इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से लिगई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी. इसके अलावा यह प्रभावी रूप से मानस्पेशियों की जकरन या एंठन से राहत देता है जिससे मानस्पेशियों की गती में सुधार होता है. यह मस्तिश्क में रासायनिक संदेश्वा हकों को अवरूत करके काम करता है जो हमें बताते हैं कि हमें दर्ध है इसे सबसे अधिक लाब प्राप्ट करने के लिए निर्धारित रूप में ले आवश्यक्ता से अधेक या अधिक समय तक न ले क्योंकि या खतरनाक हो सकता है सामानी तोर पर आपको कम से कम समय के लिए काम करने वाली सबसे कम खुराक लेनी चाहिए यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बहतर अधिक सक्रिय, जीवन की गुनवत्ता प्राप्ट करने में मदद करेगा इस दवा को अपने चिकितसक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें, इसी चबाएं, कुचले या तोडे नहीं एत्रिक एमार टेबलेेड भोजन के साथ या बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है लेकिन बहταर ये होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए इत्रिकेमर टेबलेड दो दवाओं का एक मिश्रन है हटोरिकोकसीब और थियोकोल कोकोसाइड जो दर्द से राहत देता है और मानस्पेशियों को आराम देता है अटोरिकोकसीब एक नॉनस्टेरायल अन्टी इन्फिलिमेटरी ड्रग यानि की एनसे आईडी है जो दर्द और सूजन यानि की लालिमा और सूजन पैदा करने वाले कुछ कैमिकल मेसेंज को निकलने से रोकता है थियोकोल चिकोसाइड मानस्पेशियों को आराम देने वाला है यह मानस्पेशियों की जकरन या एंठन को दूर करने और दर्द और मानस्पेशियों की गती में सुधार करने के लिए मस्तिशक और रीर की हड़ी के केंदरों पर काम करता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन उन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद